Everyone, welcome to Bandana Academy. तो आज मैं आपके लिए NCERT classic social science पृथ्वी हमारा आवास का चैप्टर सेवन लेके आई हूँ। यानी आज हम सेवन चैप्टर पढ़ेंगे और इससे पहले हमने सिक्स चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा है, ये वीडियो नहीं देखी है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके उन्हें देख सकते हैं। वन बाई वन आपको सभी वीडियो मिल जाएंगी और इसके साथ साथ आपको पेपर फर्स्ट के लिए भी एनसीईआरटी सॉल्यूशन मिल जाएगा और साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट भी आपको मिल जाएंगे। बहुत सारे चैनल पर बने हुए हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तो चलो शुरुआत करते हैं और ये चैप्टर आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो चैप यानी वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहें। चलो शुरुआत करते हैं। भारत एक बहुत बड़े भौगोलिक विस्तार वाला देश है और आपको इसे चैप्टर को यानी पूरा पूरा पढ़ना है और आपको एनसीईआरटी यानी पूरी पढ़नी है। आपको कोई भी शॉर्टकट रास्ता नहीं अपनाना है। आप एनसीईआरटी नोट्स पढ़ सकते हो, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपका इस तरीके से प्रश्न बन जाता है कि वो आपको नोट्स में नहीं मिला होता है, तो फिर वहाँ आपको दिक्कत हो जाती है और कभी-कभी हम एक या दो नंबर से ही रह जाते हैं। तो आपको कोई भी शॉर्टकट रास्ता नहीं अपनाना है, आपको एनसीईआरटी अवश्य पढ़नी है, प्रीवियस ईयर्स के प्रैक्टिस सेट अवश्य लगाने हैं। समय आपके पास बहुत कम है और ये दो चीज़ें हैं जो आपकी तैयारी में एक बेस साबित हो सकती हैं, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने हो सकती हैं। ठीक है, तो ये ये दो चीज़ें आपको अवश्य फॉलो करनी है, यानी एनसीईआरटी अवश्य पढ़नी है और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर्स के प्रैक्टिस सेट अवश्य लगाने हैं, चाहे कोई सा भी सब्जेक्ट हो। ठीक है, भारत एक बहुत बड़े भौगोलिक विस्तार वाला देश है और इसमें से आपके सीधे सीधे प्रश्न बनते हैं। उत्तर में यह हिमालय के ऊंचे पर्वत शिखरों से घिरा है, यानी हिमालय के ऊंचे शिखरों से घिरा है उत्तर में। पश्चिम में अरब सागर, पूर्व में बंगाल की खाड़ी तथा दक्षिण में हिंद महासागर भारतीय प्रायद्वीप के तटों पर लहराते हैं। तो अब आपका पश्चिम में अरब सागर है, पूर्व में बंगाल की खाड़ी, और इस तरीके से आपका प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं कि पूर्व में कौन सा महासागर है, दक्षिण में कौन सा महासागर है, आपका पश्चिम में कौन सा महासागर है। इस तरीके से उनके नाम भी पूछ लिए जाते हैं, सीधे सीधे आपके प्रश्न बनते हैं। अब प्रायद्वीप किसे कहते हैं? प्रायद्वीप यानी प्रायद्वीप स्थल का वह भाग है जो तीन तरफ से जल से घिरा होता है। ये आपकी भारत की नीचे की ये जो स्थल है इस तरीके का है आपका, और ये ये तीनों तरफ से क्या है, जल से घिरा हुआ है, इसीलिए इसे प्रायद्वीप भारत कहते हैं। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर है और यहाँ से भी आपके प्रश्न बनते हैं, यानी भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो ये आपका भारत का क्षेत्रफल है। और एक बार एक बात मैं आपको बता दूं कि आपको इस तरीके से यहाँ भारत का क्षेत्रफल पूछा जाता है और इसकी उत्तर से दक्षिण की आपकी लंबाई पूछा पूछी जाती है, ठीक है, या पूर्व से पश्चिम की जो आपकी लंबाई पूछी जाती है, ठीक है, वर्ग किलोमीटर में। तो आप बहुत सी बुकों के साथ जाते हो, सब में कुछ ना कुछ पॉइंट अलग अलग मिल जाते हैं, तो वहाँ आपका ये प्रश्न है वो डाउट में चला जाता है। इसलिए आपको एनसीईआरटी के साथ ही जाना है। जो एनसीईआरटी जो हमारी बुकों में दी होता है वही मान्य होता है, तो इसलिए आपको एनसीईआरटी के साथ ही जाना है।
उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक इसका विस्तार लगभग बत्तीस सौ किलोमीटर है, ठीक है, यानी तीन हज़ार दो सौ किलोमीटर। तथा पूर्व में अरुणाचल प्रदेश से लेकर पश्चिम में कच्छ तक इसका विस्तार लगभग उनतीस सौ किलोमीटर है, दो हज़ार नौ सौ किलोमीटर। ऊंचे ऊंचे पर्वत, भारतीय महामरुस्थल, उत्तरी मैदान, असमान पठारी सतह, तटीय भाग एवं द्वीप समूह स्थल रूपों की विभिन्नता को दर्शाते हैं। यानी ये स्थल रूप की विभिन्नता है भारत में, यानी इस तरीके का स्थल रूपों की भिन्नता पाई जाती है। यानी कहीं ऊंचे पर्वत हैं, कहीं महामरुस्थल है, कहीं उत्तरी मैदान है, तो कहीं पठारी सतह है, कहीं आपके द्वीप समूह हैं। यहाँ जलवायु, वनस्पति, वन्य जीवों के साथ साथ भाषा एवं संस्कृति में भी भिन्नता है। यानी जलवायु में भिन्नता तो है ही है, वनस्पति में भी है, वन्य जीवों में भी भिन्नता है, उसके साथ साथ भाषा में भी भिन्नता पाई जाती है, संस्कृत में भी भिन्नता भारत में पाई जाती है। इस भिन्नता में भी हम एकता को पाते हैं जो हमारी परंपराओं में दिखती है। यही कारण है कि हम एक राष्ट्र में बंधे हैं। वर्ष 2011 से अब तक भारत की आबादी 120 करोड़ से अधिक हो चुकी है। ये चीन के बाद विश्व का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है और आपको इसी के साथ जाना है। आपको इन अभी करंट के जो भी आंकड़े हमारे प्रस्तुत हैं कि भारत की जनसंख्या चीन से ज़्यादा हो गई है या इतनी हो गई है, उसके साथ नहीं जाना है, क्योंकि 2011 से अभी तक दोबारा से हमारी जनगणना नहीं हुई है और जब भी आपका प्रश्न पूछा जाएगा तो यही आपका मान्य होगा। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं भारत की स्थिति की। तो स्थिति है भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, यानी भारत कहाँ स्थित है? उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और इस पर चर्चा हमने पहले कर ली है। पृथ्वी को दो गोलार्ध में बांटा गया है, दक्षिणी गोलार्ध और उत्तरी गोलार्ध। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उन्हें अवश्य देखें, क्योंकि सारी वीडियो देखने से यानी सारे चैप्टर हम NCERT के क्रम से पढ़ते हैं तभी हमें ये NCERT समझ में अच्छे से आती है। कर्क रेखा साढ़े तेईस उत्तरी अक्षांश देश के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरती है। अर्थात ये जो कर्क रेखा होती है ये साढ़े तेईस डिग्री, ये उत्तरी अक्षांश रेखा जो होती है उसे हम कर्क रेखा कहते हैं और ये कर्क रेखा भारत के लगभग मध्य से होकर के गुजरती है। और ये कितने राज्यों से होकर के गुजरती है आप कमेंट में अवश्य बताएं। और यहाँ से आपका प्रश्न भी बनता है कि कर्क रेखा कहाँ कहाँ से गुजरती है और इस पर मैंने शॉर्ट वीडियो भी बहुत सारी बना रखी है, आप शॉर्ट आप शॉर्ट वीडियो से जी के एंड जी एस पढ़ सकते हो। दक्षिण से उत्तर की ओर भारत की मुख्य भूमि का विस्तार आठ पॉइंट फोर डिग्री उत्तरी अक्षांश है, ठीक है, तथा सैंतीस पॉइंट छः ये भी उत्तरी है आपका अक्षांशों के बीच है। पश्चिम से लेकर पूर्व तक भारत का विस्तार अड़सठ पॉइंट सात ये अक्षांश पूर्व और तथा सतानवे पॉइंट पच्चीस डिग्री पूर्व देशांतरों के बीच है। अगर हम विश्व को पूर्वी एवं पश्चिमी गोलार्ध में बांटते हैं तो भारत की स्थिति किस गोलार्ध में होगी? बहुत बड़े देशांतरी विस्तार लगभग उनतीस डिग्री के कारण यहाँ के दो छोर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में बहुत अधिक अंतर हो सकता था। इस तरह की दूरी पर स्थित दो स्थानों के बीच समय का अंतर लगभग दो घंटे का होगा, जैसा कि आपने पहले पढ़ा है कि प्रत्येक एक डिग्री देशांतर के लिए स्थानीय समय में चार मिनट का अंतर होता है। पश्चिम में गुजरात की अपेक्षा पूर्व के अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय लगभग दो घंटे पहले होता है। आप पहले पढ़ चुके हैं कि साढ़े बयासी डिग्री पूर्व देशांतर के स्थानीय समय को भारत का मानक समय क्यों माना गया है। इस याम्योत्तर को भारत का मानक याम्योत्तर भी कहा जाता है। यानी हमने अक्षांश रेखाएं, देशांतर रेखाएं, ये सभी हमने पहले चैप्टरों में कंप्लीट कर ली है, हमने पहले पढ़ चुका पढ़ चुके हैं इसको। ये देखो, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो अवश्य देखें। और आपकी अक्षांश रेखा यानी प्रत्येक एक अक्षांश पर आपका चार मिनट समय आपका पूर्व में आपका ये बढ़ता है और पश्चिम में ये आपका घटता है, ठीक है। तो भारत की जो स्थिति है वो उत्तरी गोलार्ध में और पूर्वी देशांतर में है, ठीक है। जैसे ये आपकी पृथ्वी है और ये हमने बीच ये विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा से हमने इसको दो भागों में बांट दिया, ठीक है। और ये बीच से ये जो हमारी ग्रीनविच लाइन होती है, ठीक है, इधर आपका पश्चिम होता है, इधर आपका पूर्व होता है, ये आपका उत्तर होता है, ये आपका दक्षिण होता है। और भारत की स्थिति ये यहाँ स्थित है और यहाँ से ये कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से गुजरती है, ठीक है। और इस तरीके से ये देशांतर होती है, ठीक है, बस सॉरी ये अक्षांश होते हैं तो, और ये आपके देशांतर होते हैं, ये ध्रुवों से ध्रुवों को मिलाने वाली ये जो रेखाएं होती हैं। और देशांतर और अक्षांश रेखाओं पर मैंने अलग से भी वीडियो बना रखी है, देशांतर रेखाओं से समय कैसे निकालें, अगर आप उन्हें देखना चाहें तो अवश्य देख सकते हैं। तो ये जो देशांतर रेखाएं होती हैं, यानी प्रत्येक एक डिग्री जो देशांतर होता है वो चार मिनट का, यानी ये पूर्व में आपका प्लस हो जाता है और आपका पश्चिम में ये क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है समय। और भारत का समय है वो साढ़े पाँच घंटा, यानी ग्रीनविच जो जीरो देशांतर रेखा होती है, ठीक है, तो वहाँ से साढ़े पाँच घंटे आपका प्लस होता है समय भारत का। तो जैसे ग्रीनविच पे आपका एक बजा होगा, ठीक है, तो भारत में आपको कितना और करना है, भारत में आपको साढ़े पाँच घंटे ऐड कर देना है, यानी भारत में कितने बजे होंगे। तो अगर वहाँ आपका समय एक है, यानी दोपहर का वहाँ एक बजा हुआ है, तो भारत को शाम के कितने बजेंगे, भारत में आपके शाम के साढ़े छः बजेंगे। इस तरीके से समय निकालना मैंने आपको बता दिया है, आप उन वीडियो को अवश्य देखें। तो हम आगे बढ़ते हैं और ये आपके उसी समय की बातें हुई हैं, यानी भारत का जो मानक रेखा है तो ये साढ़े बयासी डिग्री पर आ, मानी गई है, ठीक है। यानी भारत की जो मानक रेखा है समय की, तो ये कहाँ से ली गई है, ये साढ़े बयासी डिग्री पूर्व देशांतर के स्थानीय मान पर आती है। और ये कहाँ से गुजरती है, किन किन राज्यों से गुजरती है, तो इसकी भी जानकारी आपको होनी चाहिए। आप हमारी शॉर्ट वीडियो देखिए, आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी और हम आगे इस पर चर्चा भी करेंगे। ये राजनीतिक स्थिति है, अब देखो इसमें आपका प्रश्न इस तरीके से भी बनते हैं कि इनमें से कौन कौन से देश हैं जिनकी सीमाएं समुद्र से नहीं जुड़ी हैं। अभी हमने मैप पढ़ा था। समुद्र में स्थित दो द्वीप श्रीलंका तथा मालदीव हमारे पड़ोसी देश हैं। पाक जलसंधि भारत को श्रीलंका से अलग करती है। ठीक है, अब थोड़ा मैप भी देखते हैं। ये देखो, ये भारत की राजनीतिक स्थिति है और इसमें आपका ये दिखा रहा है भारत का राजनीतिक मानचित्र, और इसमें आपके ये भारत के ये पड़ोसी देशों के बारे में बताया गया है। जैसे ये आपका पाकिस्तान है, ठीक है, और ये आपका चीन है। चीन के बाद ये देखो, ये पाक जल संधि है, ये आपको श्रीलंका से इसको अलग करती है। इस तरीके से आपको यानी मैप तो आपको अवश्य आना चाहिए। मैंने कई बार बता दिया है कि आप भारत का मैप अवश्य पढ़ा करें, ठीक है। ये आपका नेपाल है, ये आपका भूटान है, ये आपका बांग्लादेश है, ये म्यांमार है। इस तरीके से आपको ये सारे देशों की जानकारी होनी चाहिए। साथ ही साथ आपको अपने भारत के राज्यों की भी जानकारी होनी चाहिए। ये आपका उत्तर प्रदेश है, कश्मीर है, यानी कौन सा राज्य किस पड़ोसी देश से जुड़ा हुआ है, इस तरीके से आपको ये सारे अवश्य आने चाहिए। ये देखो, ये भारत के इसमें सिर्फ राज्य ही राज्य दिए गए हैं, ठीक है, सॉरी देश दिए गए हैं, यानी भारत के पड़ोसी देश हैं। ये आपका अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान है। ये अफगानिस्तान की थोड़ी सी सीमा यहाँ आके भारत से मिलती है। ये आपका चीन है, नेपाल है, ये भूटान है आपका, ये बांग्लादेश है आपका, ये म्यांमार है। और इस तरीके से आपको ये सारे अवश्य आने चाहिए। ये आपका श्रीलंका है। आगे बढ़ते हैं हम, और ये राजनीतिक है, यानी इसमें आपको ये सारे चीज़ें आनी चाहिए। गोवा है, और कभी-कभी आपके आपसे राज्य पूछ भी लिए जाते हैं कि कौन सा राज्य किस सीमा से जुड़ा हुआ है, तो इस तरीके से आपको इन प्रश्नों अवश्य आने चाहिए। जैसा कि इसमें आपका दिया हुआ है कि कौन-कौन से देश हैं जिनकी सीमाएं समुद्र से नहीं जुड़ी हैं, ठीक है, तो इस तरीके से आपके प्रश्न बनते हैं। भारत एक विशाल देश है। प्रशासनिक क्रियाकलापों के लिए देश को अट्ठाईस राज्यों एवं सात केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया है, ठीक है, यानी विभाजित किया गया है। दिल्ली भारत की राजधानी है। राज्यों का निर्माण मुख्यतः भाषाओं के आधार पर हुआ है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान। अब क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो सबसे बड़ा राजस्थान और सबसे छोटा आपका गोवा है। राज्यों को जिलों में बांटा गया है। अब आपका है जलोढ़ निक्षेप। ये नदियों द्वारा लाई गई बहुत महीन मिट्टी होती है तथा नदी बेसिन में निक्षेपित कर दी जाती है। निक्षेपित का अर्थ होता है बिछाना, यानी बिछा दी जाती है। सहायक नदियाँ, एक नदी या सरिता जो मुख्य नदी में किसी भी तरफ से आकर मिल जाती है, यानी मिलती है तथा अपने जल को मुख्य नदी में विसर्जित कर देती है, तो उसको हम क्या कहते हैं? सहायक नदी कहते हैं। क्या आप जानते हैं? इसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं।
कि गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियाँ विश्व के सबसे बड़े डेल्टा का निर्माण करती हैं, यानी सबसे बड़े डेल्टा का निर्माण करती हैं ये, और जिसे सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है। इस डेल्टा की आकृति त्रिभुजाकार है। डेल्टा स्थल का वह भाग है जो नदी के मुहाने पर बनता है और जहाँ नदियाँ समुद्र में प्रवेश करती हैं उस जगह को नदी का मुहाना कहा जाता है। जैसे ये आपका समुद्र है, ठीक है, ये आपका समुद्र है और ये जैसे नदियाँ ये बहते हुए आती हैं तो ये इस तरीके से ये भागों में बट जाती हैं, ठीक है, इस तरीके से, और ये इस तरीके से, तो ये जो क्षेत्र होता है इसको हम डेल्टा कहते हैं। डेल्टा वैसे तो आप लोगों को पता ही होगा। अब करते हैं भौतिक विभाजन की बात। तो भारत में पाई जाने वाली भौतिक आकृतियाँ विभिन्न प्रकार की हैं, जैसे पर्वत, पठार, मैदान, तट तथा द्वीप समूह। उत्तर में बर्फ से ढका हिमालय संतरी का कार्य करता है, यानी उत्तर में आपका हिमालय जो बर्फ से ढका रहता है। हिमदलालय का अर्थ होता है बर्फ का घर। हिमालय पर्वत को तीन मुख्य समानांतर श्रृंखलाओं में बांटा जाता है। सबसे उत्तर में श्रृंखला को बृहद हिमालय या हिमाद्री कहते हैं। इसी श्रृंखला में विश्व की सबसे ऊंची शिखर है। मध्य हिमालय या हिमाचल हिमाद्री के दक्षिण में स्थित है। बहुत से लोकप्रिय पहाड़ी स्थान यहाँ स्थित है। पांच पहाड़ी स्थानों के नाम का पता लगाइए। शिवालिक सबसे दक्षिण में स्थित पर्वत श्रृंखला है आपकी। हिमालय के दक्षिण में भारत का उत्तरी मैदान स्थित है। ये मैदान समतल तथा सपाट है। ये मैदान सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र तथा इनकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेपों से बने हैं। नदियों के ये मैदान कृषि के लिए उपजाऊ भूमि प्रदान करते हैं। यही कारण है कि इन मैदानों में जनसंख्या अधिक है। भारत के पश्चिमी भाग में भारतीय महामरुस्थल स्थित है। ये शुष्क, गर्म तथा रेतीला स्थल है। यहाँ वनस्पति की मात्रा बहुत कम होती है और यहाँ से आपके ऐसे इसी प्रकार से सीधे सीधे प्रश्न भी पूछे भी जाते हैं। उत्तरी मैदानों के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार स्थित है। आप जब भी NCERT इस तरीके से पढ़ें तो आप खुद से स्वयं से नोट्स बनाइए और फिर उन नोट्सों को दोहराइए, ठीक है, फिर से पढ़िए आप, आपको दो तीन बार अवश्य पढ़ना है। इसकी आकृति त्रिभुजाकार है। इसका धरातल काफ़ी ऊंचा नीचा है। इस क्षेत्र में बहुत सी पहाड़ी श्रृंखलाएं तथा घाटियां स्थित हैं। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है, जो विश्व की सबसे पुरानी श्रृंखला है। यानी अरावली जो पहाड़ियाँ हैं, अरावली जो पर्वत हैं, ठीक है, जो श्रृंखला है, ये विश्व की सबसे पुरानी श्रृंखला है। विंध्य एवं सतपुड़ा भी महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं हैं। इन श्रृंखलाओं से होकर नर्मदा तथा तापी नदियां बहती हैं। ये पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां हैं जो अरब सागर में गिरती हैं। इस पठार के पश्चिम में पश्चिमी घाट या सह्याद्री तथा पूर्व में पूर्वी घाट स्थित है। पश्चिमी घाट का विस्तार एक समान रूप में है, जबकि पूर्वी घाट बीच बीच में टूटा हुआ तथा असमान है। इन पठारों में खनिजों जैसे कोयला एवं लौह अयस्क की प्रचुरता है, यानी बहुत मात्रा में इनमें आपको खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। पश्चिमी घाट के पश्चिम में तथा पूर्वी घाट के पूर्व में तटीय मैदान स्थित हैं। पश्चिमी तटीय मैदान काफी सकरे हैं और सकरे यानी छोटे होते हैं। पूर्वी तटीय मैदान।
अपेक्षाकृत चौड़े हैं। वहाँ पूर्व की ओर बहने वाली नदियां हैं महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी। और आपका प्रश्न यहाँ से सीधा सीधा बन जाता है कि पूर्व की ओर बहने वाली नदियां कौन कौन सी हैं, तो आप इन्हें नोट्स कर सकते हो। ये नदियां अपने मुहाने पर उपजाऊ डेल्टा का निर्माण करती हैं। बंगाल की खाड़ी में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों के मुहाने पर सुंदरबन डेल्टा स्थित है। और आपसे प्रश्न इस तरीके से भी पूछ लिए जाते हैं कि बंगाल की खाड़ी में कौन कौन सी नदियां गिरती हैं, अरब सागर में कौन कौन सी नदियां गिरती हैं, इस तरीके से आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। अब बात करते हैं, वीडियो थोड़ा लंबी हो सकती है क्योंकि चैप्टर आपका लंबा है, बड़ा है, लेकिन आपके इस चैप्टर से आप देख रहे होंगे कि प्रत्येक लाइन से आपके प्रश्न बनते हैं, तो वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहें और वीडियो को शेयर भी करें। भारत में दो द्वीप समूह भी हैं, लक्षद्वीप लक्षद्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित है, ये केरल के तट से कुछ दूर स्थित प्रवाल द्वीप है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह भारत से दक्षिण पूर्व दिशा में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। क्या आप जानते हैं कि कौन सा द्वीप समूह वर्ष 2004 में सुनामी से प्रभावित हुआ था? समाचार पत्रों तथा लोगों से बातचीत के जरिए जानकारी प्राप्त कीजिए। जब सुनामी भारतीय तट से टकराई थी तो किस प्रकार लोगों ने अलग अलग तरीके से इस चुनौती का सामना किया था। सुनामी एक विशाल सागरी तरंग है जो समुद्र तल पर भूकंप के कारण उत्पन्न होती है। तो ये आपका अभ्यास प्रश्न है और इस तरीके से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। भारत को कितने भौगोलिक भागों में विभाजित किया जा सकता है, उनके नाम लिखिए। ठीक है, तो यहाँ तो आपको नाम लिखने हैं, लेकिन यहाँ भारत को कितने भौतिक भागों में विभाजित किया जाता है वहाँ आपको ऑप्शन मिलेंगे। भारत की स्थलीय सीमा सात देशों से जुड़ी है, उनके नाम कौन कौन से हैं। और आपका प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि भारत के जो आ, मतलब कितने देश स्थलीय सीमा से जुड़े हुए हैं, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा सात। और कौन सी दो प्रमुख नदियां अरब सागर में गिरती हैं, अभी देखो मैंने आपसे बताया था कि आपके प्रश्न इस तरीके से भी पूछे जाते हैं। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र के द्वारा बनाए गए डेल्टा का नाम लिखिए, ये आपका कौन सा है, सुंदरबन डेल्टा है। और भारत में कितने राज्य तथा कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, किन दो राज्यों की राजधानी एक ही है। उत्तरी मैदानों में अधिक जनसंख्या निवास करती है, ऐसा क्यों है? लक्षद्वीप को प्रवाल द्वीप क्यों कहा जाता है, इस तरीके से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है और सह्याद्री को अन्य किस नाम से जाना जाता है। पाक जलसंधि किन देशों के बीच स्थित है। बिल्कुल सिंपल सिंपल से आपके प्रश्न है, लेकिन अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ा है तो आप इनको अवश्य सॉल्व कर पाओगे, अन्यथा आपको दिक्कत हो सकती है। तो एनसीईआरटी अवश्य पढ़ें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करें। अरब सागर में स्थित प्रायद्वीप भारतीय द्वीप समूह कौन कौन से हैं। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, और ये भारत की ही नहीं विश्व की भी सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। खाली स्थानों को आप भर सकते हो।
भारत का क्षेत्रफल कितना है? महान हिमालय को किस नाम से भी जाना जाता है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? नर्मदा नदी कौन से सागर में जाकर के गिरती है? भारत के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरने वाली अक्षांश रेखा है, यानी कौन सी अक्षांश रेखा भारत के बीचों बीच से गुजरती है? और ये आपका फर्स्ट लाइन ही प्रश्न था, ठीक है। तो ये आपके अभ्यास प्रश्न थे। आशा करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और NCERT बुक्स पढ़ने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें, सब्सक्राइब करें। डेली आपको ऐसे ही NCERT सॉल्यूशन मिलता रहेगा। जब भी आपकी ये पृथ्वी हमारा आवास चैप्टर ये खत्म होने के साथ हिस्ट्री और पॉलिटी की भी आपको वीडियो दी जाएंगी। और आपको पेपर फर्स्ट के लिए हमने वीडियो पहले से दी जा चुकी है और आपको महामैराथन लेके आएंगे जिसमें पूरी ईवीएस आपको NCERT कराई जाएगी। तो समय आपके पास बहुत कम है, दिल से पढ़िए, मेहनत करिए, कोई भी रिस्क मत लीजिए, कोई भी मौका मत दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।